पच्चीस जून साल दो हज़ार पाँच हिंदी सिनेमा के दिग्गज एक्टर सुनील दत्त का निधन हुआ। उन्हें याद करते हुए film historian Ali Peter John ने एक मैगजीन में एक बार एक लेख लिखा था। शीर्षक का नाम था, सच में दत्त साहब का दिल कितना बड़ा था। अली पीटर जॉन अपने लेख में लिखते हैं कि एक दिन सुनील दत्त ने मिलने बुलाया। मैं सुबह साढ़े सात बजे उनके पाली हिल वाले बंगले पहुंचा। उन्होंने कहा, पहले ठीक से नाश्ता करो क्योंकि दिन भर खाने की फुर्सत नहीं मिलेगी। मैं कुछ समझ नहीं पाया आखिर होने क्या वाला है, पर उनका अनुरोध मेरे लिए आदेश था। अली पीटर जॉन अपने लेख में आगे लिखते हैं कि नाश्ता करने के बाद हम एक एम्बेसडर कार से रवाना हुए और सबसे पहले परेल की भीड़ भाड़ वाली गलियों में उतरे। हाथों में एक छड़ी लिए चल रहे सुनील दत्त के पीछे पीछे मैं था। सबसे पहले एक चौल के छोटे से कमरे में घुसे। सामने कुर्सी में बैठे थे लकवाग्रस्त और मुश्किल से बोल पा रहे अपने दौर के ग्रेट कॉमेडियन और फिल्म प्रोड्यूसर भगवान दादा। सुनील दत्त को देख भगवान दादा का चेहरा खिल गया। फिर हमने टाटा मेमोरियल कैंसर अस्पताल में कैंसर से जूझ रहे एक्टर राजन हस्कर का हालचाल लिया। मैं समझ गया कि सुनील दत्त आज पूरे दिन क्या करने वाले हैं। हम चैम्बूर की एक चौल गए। वहां एक छोटे से कमरे में अपने दौर के दिग्गज विलन के एन सिंह से मिले। वो याददाश्त खो चुके थे और शराब ने उन्हें अंधा बना दिया था। दिन बीता, हम चैम्बूर में ही दिग्गज एक्टर Ashok kumar के बंगले पहुंचे। Ashok kumar का चेहरा काला और बाल कम हो गए थे। Ashok kumar ने खूब बातें की, खाना भी खिलाया। जैसे ही हम Dadamoni के बंगले के बाहर निकले तो देखा कि nalini jaywant बदहवास हालत में टहल रही थी। nalini jaywant ने कोई बात नहीं की और सुनील दत्त ने भी बात करना मुनासिब नहीं समझा। वजह थी वो अल्जाइमर से पीड़ित थी, उनकी याददाश्त चली गई थी। हमें उन्हें वैसे ही छोड़ना पड़ा जैसे वो थी और हम आगे चले गए। nalini jaywant पाई पाई को मोहताज थी। रोटी खाने तक के पैसे नहीं थे। दो शादी, एक से मोहब्बत, फिर भी तन्हा। जब मौत हुई तो तीन दिनों तक लाश सड़ती रही। ना मोहल्ले वाले ना कोई रिश्तेदार, बॉडी लेने कोई नहीं आया। इन्हें लवारिस लाश की तरह फूंक दिया गया। आज कहानी खूबसूरती के मामले में मधुबाला को भी मात देने वाली गुजरे जमाने की दिग्गज एक्ट्रेस nalini jaywant की। चौबीस साल के फिल्मी सफर में तिरपन फिल्में की। छोटे कद और गठीले बदन की nalini jaywant जो बेहद खूबसूरत थी, लेकिन उनका अंत सड़ा हुआ था। अठारह फरवरी साल उन्नीस सौ छब्बीस मुंबई के एक मराठी परिवार में nalini jaywant का जन्म हुआ। पिता कस्टम अफसर और माँ हाउसवाइफ। दो भाई भी थे। बचपन से ही डांस और गाने का शौक था। पिता ने हीराबाई जवेरी से क्लासिकल म्यूजिक की ट्रेनिंग दिलवाई। पिता के पास एक सिनेमा हॉल भी था।
वो वहां फिल्में देखने जाती। एक्ट्रेस बनने का ख्वाब फिल्में देखते देखते आया। हीरोइन बनने की वजह एक और थी, वो अपने दौर की फेमस एक्ट्रेस शोभना समर्थ से प्रभावित थी। नलिनी जयवंत शोभना समर्थ की कजन सिस्टर थी। शोभना समर्थ की बेटी एक्ट्रेस नूतन और तनुजा और तनुजा की बेटी काजोल और तनीषा। इस रिश्ते से नलिनी जयवंत काजोल की नानी लगी। लेकिन नलिनी के पिता शोभना समर्थ के परिवार से चिढ़ते थे क्योंकि वो फिल्मों में काम करने को अच्छा नहीं मानते थे। उन्होंने शोभना को कई बार जान से मारने की धमकी भी दी थी। इस वजह से शोभना की मां रतनबाई ने नलिनी जयवंत के घर वालों से रिश्ता तोड़ दिया। इधर नलिनी जयवंत हीरोइन बनने पर अड़ी थी। वो जिद करती तो उन्हें पीटा जाता। उन्हें किसी भी तरह अपने सपनों को पूरा करना था। एक दिन नलिनी शोभना के बर्थडे पर उनके घर गई। पार्टी में फिल्म प्रोड्यूसर चिमनलाल देसाई भी आए थे। वो इन दिनों साल उन्नीस सौ इकतालीस की फिल्म राधिका बना रहे थे। उन्हें नए चेहरे की तलाश थी। जब चिमनलाल देसाई ने चौदह साल की नलिनी जयवंत को देखा तो तय कर लिया वो उन्हीं को कास्ट करेंगे। चिमनलाल देसाई ने नलिनी जयवंत के पिता को समझाया, कहा वक्त बदल गया है। तब कहीं नलिनी जयवंत के पिता माने। इस तरह से साल उन्नीस सौ इकतालीस की फिल्म राधिका से नलिनी जयवंत ने डेब्यू किया। फिल्म राधिका के डायरेक्टर चिमनलाल देसाई के बेटे वीरेंद्र देसाई थे। फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों की दोस्ती हुई, प्यार हुआ, शादी करना चाहते थे। दिक्कत थी दोनों के घर वाले, क्योंकि वीरेंद्र देसाई पहले से शादीशुदा थे, एक बच्चे के पिता थे और नलिनी से उम्र में तेरह साल बड़े भी थे। फिर भी दोनों ने शादी की। इस वजह से दोनों के परिवार वालों ने उन्हें बेदखल कर दिया। फिर इनके सहारा बने फिल्मिस्तान स्टूडियो के मालिक शशधर मुखर्जी। उन्होंने दोनों को अपने स्टूडियो में नौकरी भी दी। साल उन्नीस सौ इकतालीस में ग्रेट डायरेक्टर महबूब खान की फिल्म बहन में नलिनी जयवंत को काम मिला। फिल्म हिट हुई। नलिनी के काम को भी सराहा गया। लेकिन अभी नलिनी को बड़े रोल नहीं मिल रहे थे। दो वजहें थी। पहली, वो सिर्फ पंद्रह सोलह साल की थी। दूसरी, उन्होंने शशधर मुखर्जी के सामने ये शर्त रख दी कि वो उसी फिल्म में काम करेंगी जिस फिल्म को उनके पति डायरेक्ट करेंगे। इस बात से शशधर मुखर्जी नाराज हो गए। उनकी बेहद कम फिल्में आ रही थी, लोग उन्हें भूलने लगे थे। इसका असर नलिनी और वीरेंद्र की शादीशुदा जिंदगी पर पड़ा। दोनों अक्सर झगड़ते थे, जिस वजह से शादी के पाँच साल बाद दोनों ने तलाक ले लिया। वीरेंद्र को शराब की लत लग गई। शराब की वजह से साल उन्नीस सौ सैंतालीस में सिर्फ चौंतीस साल की उम्र में वो दुनिया से अलविदा कह गए। साल उन्नीस सौ अड़तालीस की फिल्म अनोखा प्यार में दिलीप कुमार और नरगिस के साथ नलिनी जयवंत ने भी शानदार काम किया। लव ट्रायंगल पर बनी इस फिल्म के बाद तय हुआ कि नलिनी जयवंत फिल्मों में लंबे वक्त के लिए ठहरने जा रही हैं। चालीस और पचास के दशक में नलिनी जयवंत उस दौर की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेसेस में से एक मधुबाला को टक्कर देती थी।
साल उन्नीस सौ बावन में फिल्म फेयर मैगजीन ने एक पोल किया था जिसमें खूबसूरती के मामले में पहले नंबर पर nalini jaywant आई और मधुबाला चौथे नंबर पर, दूसरे और तीसरे नंबर पर बीना रॉय और नरगिस थी। साल उन्नीस सौ इक्यावन में nalini jaywant ने एक मैगजीन के लिए बोल्ड फोटोशूट करवाया जो उस वक्त बेहद सुर्खियों में रहा। साल उन्नीस सौ चौवन की फिल्म नाज में लीड रोल किया। नाज ऐसी पहली हिंदी फिल्म थी जिसकी शूटिंग विदेश में हुई। साल उन्नीस सौ इक्यावन की जादू में सुरेश, फिल्म नौजवान में प्रेमनाथ, साल उन्नीस सौ तिरपन में शिकस्त में दिलीप कुमार, साल उन्नीस सौ चौवन की नास्तिक में अजीत, साल उन्नीस सौ छप्पन की फिल्म हम सब चोर में शम्मी कपूर, साल उन्नीस सौ पचपन की फिल्म रेलवे प्लेटफॉर्म में एक्टर सुनील दत्त और साल उन्नीस सौ अट्ठावन की काला पानी में देवानंद जैसे बड़े बड़े एक्टर्स के साथ काम किया। साल उन्नीस सौ पैंसठ की फिल्म बॉम्बे रेस कोर्स के बाद उन्होंने फिल्मों से दूरी बना ली। वजह थी उन्हें फिल्मों में लीड रोल के ऑफर नहीं मिल रहे थे। हालांकि आखिरी बार वो अट्ठारह साल बाद साल उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म नास्तिक में नजर आई थी। इस फिल्म में वो अमिताभ बच्चन की मां के रोल में दिखी थी। साल उन्नीस सौ तिरपन की फिल्म समाधि में nalini jaywant ने Ashok kumar के साथ पहली बार काम किया। वक्त के साथ दोनों ने कई सारी फिल्में की। ये जोड़ी खूब पसंद की गई। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो दोनों के बीच अफेयर भी हुआ, पर यह रिश्ता सात साल बाद टूटा। Ashok kumar इस रिश्ते से पीछे हटे। वजह थी Ashok kumar अपनी पत्नी और परिवार को धोखा नहीं देना चाहते थे। वहीं साल उन्नीस सौ इकसठ की फिल्म अमर रहे ये प्यार में काम किया। इस फिल्म के डायरेक्टर थे प्रभु दयाल। इसी साल प्रभु दयाल और nalini jaywant ने शादी की। शूटिंग के दौरान दोनों करीब आए थे। ये साथ करीब चालीस साल का रहा। साल दो हज़ार एक में प्रभु दयाल का निधन हो गया, जिससे वो पूरी तरह टूट गई। nalini jaywant चेंबूर में अपने घर में रहती। संयोग देखिए, सामने ही Ashok kumar का बंगला था, जिनसे वो प्यार करती थी। साल दो हज़ार एक में Ashok kumar भी दुनिया छोड़कर चले गए। साल उन्नीस सौ उनसठ में फिल्म फेयर का बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस और साल दो हज़ार पाँच में दादा साहब फाल्के एकेडमी के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित nalini jaywant की जिंदगी के आखिरी चार साल बेहद दर्द भरे थे। अब वो चौरासी साल की हो चुकी थी। कोई बच्चे नहीं थे, ना कोई रिश्तेदार, ना ही कोई दोस्त, कोई भी मिलने नहीं आता, सिर्फ तन्हाई थी। हालात इस कदर खराब थे कि खाना खाने तक के पैसे नहीं थे। याददाश्त जा चुकी थी। बदहवास हालत में अक्सर वो घर के बाहर घूमती। उनको कई चोटें भी लगी थी। बाईस दिसंबर साल दो हज़ार दस उनके घर का दरवाजा तोड़ा गया तो उनकी सड़ी हुई लाश मिली। उनकी बॉडी तक कोई लेने नहीं आया तो पुलिस वाले शव लेकर चले गए। बाद में किसी दूर के रिश्तेदार ने उनके शव को पहचाना और अंतिम संस्कार किया। उनके निधन के बाद से उनका बंगले में ताला लगा है। साल उन्नीस सौ पचपन की फिल्म मुनीम जी में nalini jaywant और देव आनंद पर फिल्माया गया एक सुपरहिट गाना है जो आज भी लोगों की जुबां पर है। किशोर कुमार ने गाया है, साहिर लुधियानवी ने लिखा है और एस डी बर्मन ने अपने संगीत से सजाया है। ये गाना nalini jaywant के पूरे जीवन पर सटीक बैठता है। जिंदगी की असलियत टटोलने वाले भी इस गीत में अक्सर झांकते रहते हैं। जीवन के सफ़र में राही मिलते हैं बिछड़ जाने को और दे जाते हैं यादें तन्हाई में तड़पाने को। तुम अपनी नई दुनिया में खो जाओ, तुम अपनी नई दुनिया में खो जाओ पराए बनकर, जी पाए तो हम जी लेंगे मरने की सजा पाने को। ये स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही और वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।